इंसानी दिमाग, प्रकृती द्वारब मनाए गई दुनिया की सबसे जड़ील और तेज मची ये ही वो अंग है जो इंसानों को जानवरों से अलग करता है पर क्या आप ये जानते हैं कि दिमाग के खुद के कुछ डराबने रहसे हैं? आई ये जाने क्या? आप देख रहे हैं फैक्ट जिनी नमबर एक आपकी दिमाग के सेल कैनिबल यानि की नर्भक्षी होते हैं आपका दिमाग शरीर की करीब 20-25% उर्जा इस्तमाल करता हैं और सदेव भूका रहता है अगर आपका पिट भरा ना हो और शरीर में परियापत उर्जा ना बन रही हो तो दिमाग उर्जा के लिए अपने ही अंदर के सेल्स को खाने लगता है ज्यादा सुने से आपका दिमाग पागल हो सकता है ज्यादा सुने से आपके दिमाग जल्दी बुड़ा होता है क्यूंकि सोते वक दिमाग की एक्टिविटीज यानि की गतिविधियां बढ़ जाती है आपने महसुस किया होगा कि ज्यादा सुकर रफने से आप नींद और जागे हुई की बीच की स्थितिय में हो जाते हैं वहाँ है ही नहीं इन केमिकल्स को इनसान अलग-अलग तरीकी के ड्रग्स लेकर उत्यजित कर सकता है पर कभी कबार ये केमिकल्स खुद ही अक्टिविट हो जाते हैं जैसे कि कभी कबार नींद से उठने के समय आपको एकदम असली दिखने वाले सबने आते हैं नमबर चार जो भी आपको आखों से दिख रहा है वो असली दुनिया नहीं है आखों के बर्दे पर पढ़ने वाली रोशनी दो आयमी यानि टू-डैमेशनल होती है और हम रहते हैं तीन आयमी यानि थी डैमेशनल दुनिया में तो दिमाग आखों से मिल रही इन टू-डैमेशनल पिक्चरों को अंदादे से तीन आयम में बदल देता है और फिर आपको दिखाता है यानि कि जो भी आपको दिख रहा है वो सिर्फ आखों का नहीं पर आपके दिमाग के दौरा पैदा किया गया प्रहम है इंसानी दिमाग में दर्द भापने वाली कोई शिकाय नहीं होती तभी तो ब्रेन सरजरी की टाइम में इंसान ज्यादा तर होश में रहता है दर्द के सिगनल दिमाग शरीर को तभी भेजता है जब उसे ये लगता है कि आपकी जिनगी को ख़द रहा है पूरे शरीर में दर्द की भावना भेज सकने के बावजूद दिमाग खुद अपने आपको दर्द से दूर ही रखता है खत्रा पैदा होने पर इंसान को छोड़कर दिमाग पहले खुद अपना बचाव करता है कोई मानसे का घाथ पढ़ने पर दिमाग उस वाक्या को ही अपने से मिटा देता है और उस वाक्या के साथ साथ वो सारी यादे भी मिटा देता है जिससे लोगों में कभी गबार मेमरी लॉस की घटना हो जाती है गहरी चुट लगने पर दिमाग अपने से जरूरी हिस्सों को चालू रखकर बाकियों को बंद कर देता है जिससे दिमाग चालू तो रहता है पर इंसान को मम में चला जाता है हर इंसान के लिए समय की तेजी उसके दिमाग पर नजभर करती है हमारे दिमाग अगर किसी चीज़ पर अपना ध्यान केंद्रित करने लगता है तो फिर उसके लिए सर्मय जैसी वस्तू कोई माने नहीं रखती इसलिए तो आपको अच्छी लगने वाली चीज़ें करते वक्त आपको लगता है कि थोड़ी देर ही हुई है जबकि घंटे बीच चुके होते हैं और अच्छी ना लगने वाली चीज़ें मैं ऐसा लगता है कि कितने घंटे हो गए हैं जबकि हुए कुछ मिनट ही होते हैं साथी साथ दिमाग को किसी चीज़ में मजाने लगता है तो फिर वो अपना ध्यान कहीं और भिड़कने नहीं देता इन सब बातों से ये पता चलता है कि किसी का भी दिमाग उसके वश में नहीं है पर हम अपने दिमाग के वश में हैं पर अगर हम किसी तरीके से अपने दिमाग को कापू में पा लें तो दुनिया जीज सकते हैं आपको क्या लगता है नीचे कमेंट करें और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और साथी साथ ऐसे मसेज़ार वीडियो दिखने के लिए हमारे चैनल को सब्स्क्राइब करना ना भूलें ये एकदम फ्री हैं बिरते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए अलवीदर